हाई हूशन लाहता है चैप्टर है अफजल लिव्ज इन गुर्ग्राम इन हरियाना अफजल जो की हरियाना के गुर्ग्राम सिटी में रहता है लास्ट महीने पिछले महीने अफजल एन उसकी सिस्टर आफरेंग अपने पैरेंट्स एन ग्रैंड मदर के साथ उन्होंने गोवा में एक सम्मूंदर के किनारे रिसोर्ट की विजिट की उन्होंने जो की सम्मूंदर के किनारे हैं उसकी उन्होंने विजिट की गुम के आए थे अब देखिए A few days after the school closed for summer holidays अफजल and his family took a taxi from their home to airport देखिए summer holidays के लिए school closed होने के कुछ ही दिनों बाद में अफजल and his family अफजल and उसके family ने took a taxi from their home to airport अफजल की फैमिल अफजल and उसकी family ने अपने घर से एरपोर्ट तक जाने के लिए एक टैक्सी को हाईर किया ओके they boarded a flight to goa उसके बाद वो goa जाने वाली flight में सवार हो गए they raised goa in two hours और वो दो घंटे के अंदर ही goa पहुंच गए okay students समझ में आया अफजल हर्याना के good ground शहर में रहता है और last month अफजल ने और उसकी sister आफरी ने अपने parents and grand mother के साथ goa में एक seaside resort की visit की अब देखे उन्होंने visit कैसे की वो visit के बारे में बताते हैं कि उन्होंने कैसे की और कितने time में की a few days after the school closed for summer holidays summer holidays के लिए school closed होने के कुछ ही दिनों बाद अफजल एन उसकी family ने अपने घर से airport जाने के लिए एक taxi को hire किया उसके बाद क्या हुआ they boarded a flight to goa उसके बाद वो goa जाने वाले flight में सवार हो गए boarded का मीनिंग होता है सवार बना they raised goa in two hours उसके बाद वो दो घंटे में ही goa पहुँच गए देखे आगे क्या होता है how fast we can travel by aeroplane अफजल wondered अफजल को आश्चर्य हुआ wonder मतलब आश्चर्य होना अफजल को आश्चर्य हुआ कि aeroplane से हम कितना fast travel कर सकते हैं he remembered his friend Vicky saying that when they went to goa by train it took them more than one holiday उसे याद है कि जब उसके friend Vicky ने उसे बताया था कि जब Vicky और उसका परिवार कहां गए थे goa by train train से अब देखे अफजल को याद आ रहा है कि अफजल का friend जो Vicky है Vicky कहां गए थे वो गवा गए थे और कैसे गए थे train से train से गए थे और Vicky ने यह सब बाते किसको बताया अफजल को अब अफजल को सारी बाते याद आ रही है कि जब अफजल का friend Vicky train से गवा गया था अपने परिवार के साथ it took them more than one holiday one holiday एक पूरे दिन से भी ज़्यादा उनको time लगा था अब देखे students जब train से जाते हैं तब कितना ज़्यादा time लगता है और aeroplane से जाते हैं तब कितना कम time लगता है तो aeroplane क्या हुआ fastest way of traveling next paragraph देखिए all of us need to travel for work or for leisure हम सबको need होती है हम सबको आफशकता होती है traveling की, यात्रा करने की for work, या तो किसी काम के लिए or for leisure या फिर हम अपने leisure time को spend करने के लिए अपने खाली time को spend करने के लिए the various methods that we use to travel are called means of transport और जो अलग-अलग methods हम traveling के लिए use में लेते हैं उनको क्या बोलते हैं means of transport याता-यात के साधन for example, bus, car, train, aeroplane यह सब क्या है means of transport okay students we use different vehicles to travel on land, water and air हम अलग-अलग vehicles use में लेते हैं travel करने के लिए land के उपर अलग vehicles water के उपर अलग vehicles and air में अलग vehicles होते हैं means of land transport अब हमारा point आता है means of land transport land transport के कौन से कौन से साधन होते हैं कौन से means होते हैं okay students so rods connect different cities and villages across the country जो rod होती है वो सारी country में अलग-अलग cities and अलग-अलग village को connect करती हैं एक दूसरे से जोरती हैं okay students जो rod ही है जो एक अलग-अलग cities को and villages को एक दूसरे से जोरती हैं okay rods are important because a lot of things that we need daily such as fresh vegetables and fruits are more across the country on truck okay students अब देखिए roads are important roads हमारे लिए भूजदा important है क्यों? क्योंकि जो हमें daily use की जो important चीज़े होती है वो हमें किसे मिलती है road की through किसे आती है जो just like for example fresh vegetables and fruits होते हैं वो हमें कैसे मिलते हैं road की उपर जो truck होते हैं उन्हें से हमें हमारे पास आती है न road की उपर truck चलते हैं और truck के अंदर fresh vegetables and fruits हमारे पास आते हैं so road हमारे लिए important हुई न क्योंकि road की through हैं हमारे पास fresh vegetables, fruits and other जो important things होती है हमारे daily use की वो truckों में आती है okay students next point देखिए roads connecting important cities in a country are called highways okay वो road जो हमारी country में important city बड़ी बड़ी जो cities होती है important cities होती है उनको आपस में जोड़ती है उन road को क्या बोलते हैं highway okay students बड़ी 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 गंटी just like Jabu, Delhi, Kolkata तो इनको जो road जोड़ती है आपस में उन road को हम क्या बोलते हैं क्योंकि वो बहुँ ज़ादा बड़ी होती है लंबी होती है इसलिए उनको बोलते है highways okay the various means of land transport are cars, buses, trains, auto rickshaws, scooters and cycles अलग-अलग जो land transport है अलग-अलग तरह की land transport है उनमें कौन से कौन से land transport आते हैं for example car, buses, trains, auto rickshaws, scooter and cycle ये कुछ transport है जो कौन से है land transport जो जो बोलते हैं okay students so ये chapter 14 का first page हमारा complete हो चुका है next page हम next video में पढ़ेंगे इस page की आपको घर पे reading लगाने हैं okay students thank you